अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Zarda की रेसिपी शेयर करने वाली हूं और हम इसे बनाएंगे प्रेशर कुकर पर। बहुत ही जल्द बनकर तैयार हो जाएगा। ना तो हमें चावल को अलग से बॉईल करने की ज़रूरत है और ना ही हमें शुगर में इसे पकाने की ज़रूरत है। मैं इसे कुकर पर बनाऊंगी, बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाएगा और बहुत ही मज़ेदार का भी बनेगा। तो इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं जर्दे की रेसिपी। Zarda बनाने के लिए स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने कुकर रखा है। अब मैं यहाँ पर दो चम्मच घी डाल देती हूँ। घी के हल्के से गर्म होते ही मैं यहाँ पर डाल दूँगी एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार लौंग, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची। इन सभी को हम तेल पर यानी घी पर थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर हाफ कप नारियल को छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, उसे डाल देती हूँ। इसी के साथ मैंने काजू और बादाम को भी दो टुकड़ों में कट कर लिया है, उसे भी मैं यहाँ पर डाल दूँगी। और हल्का सा हम इसे तेल पर भुनेंगे यानी घी पर। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है मुरब्बा, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इसी के साथ मैं यहाँ पर खजूर भी डाल देती हूँ। इसका जो बीज होता है मैंने निकाल लिया है। इन सभी को मैं दो से तीन मिनट के लिए स्टोव के लो फ्लेम पर भून लूँगी। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कप, आप देख सकते हैं, यानी एक कटोरी मैंने ले लिया है छोटे दाने वाला चावल, बासमती मैंने चावल लिया है। अब मैं यहाँ पर क्या है ना, डायरेक्ट पानी से इसे साफ़ करके यहाँ पर डाल दूँगी। इसी के साथ हमें यहाँ पर पानी भी डाल देना है। जितना हमें चावल लिया है, हमने जो चावल लिया है उतना ही हमें पानी लेना है, उसका डबल यानी एक कप चावल में दो कप हमें पानी लेना है। मैं यहाँ पर दो कटोरी पानी डाल दी हूँ। जिस कटोरी से मैंने चावल लिया था उसी कटोरी का मैं यहाँ पर दो कटोरी पानी डाल दी हूँ। इस तरह से हमें एक बार चम्मच चला लेना है। अब मैं यहाँ पर फूड कलर डाल देती हूँ। आप जो भी कलर यहाँ पर डालें अपने हिसाब से, चाहे तो ऑरेंज भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर रेड फूड कलर डाला है। अब मैं यहाँ पर चीनी डाल देती हूँ। चीनी मैंने यहाँ पर आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, क्योंकि मैंने यहाँ पर खजूर और मुरब्बा इस्तेमाल किया है तो इसलिए। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच केवड़ा वाटर। चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। आपको अगर ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो आप यहाँ पर चीनी अपने हिसाब से डालिएगा। अब हमें क्या करना है, एक उबाल आने का इंतज़ार करना है। उसके बाद इसका लीड लगाकर चार से पाँच व्हिसल आने तक हम स्टोव के हाई फ्लेम पर इसे पका लेंगे। अब यहाँ पर प्रेशर खुद ब खुद रिलीज़ हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब जो है हमारा Zarda बिल्कुल बनकर तैयार है, बहुत ही जल्द बन जाता है। अब मैं यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट डाल देती हूँ। आप चाहें तो डालें या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ मैं यहाँ पर चेरी को बारीक काट कर डाल दूँगी और एक बार इस तरह से उलट पुलट कर लेना है। उसके बाद इसे सर्व कीजिए। आप इसे चाहें गर्मा गर्म सर्व कीजिए या फिर आप इसे ठंडा भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन ये खाने में माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार का बनता है। चावल भी बहुत ही अच्छी तरह से खिला खिला बना है।
इस तरह से इंस्टेंट Zarda बनाकर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।